किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष एक खास जानकारी के साथ। और दोस्त अभी मैं पटना जिला में वीडियो बना रहा हूं और ये जो जगह है पोठी के समीप एक गांव है और स्क्रीन पर आपको यहाँ का एड्रेस नज़र आ रहा होगा। और यहाँ पर दोस्त मुर्गी पालन और मछली पालन एक साथ हो रहा है। लगभग 1400 स्क्वायर फीट में इनका ये जो फार्म है जो आप, आप देख रहे हैं बाहर से, अंदर में आपको लेकर चलूँगा। और, और सामने जो आपको दिखाई दे रहा है वो मछली पालन का इनका क्षेत्र है। जल क्षेत्र लगभग चौदह कट्ठे का है, जो अगर बिहार में कट्ठा की बात करें तो तेरह सौ इकसठ स्क्वायर फीट का एक कट्ठा होता है। तो अनुमान आप लगा सकते हैं कि कितना एरिया है, क्योंकि हर एरिया का अलग अलग पैमाना होता है। तो बिहार की बात करें, अगर पटना की बात करें तो चौदह तेरह सौ इकसठ स्क्वायर फीट का एक कट्ठा होता है। और यहाँ पर ये मछली का बिचड़ा जो होता है उस उसको रखने की ये जगह है। पालन जो हो रहा है मिक्स ब्रीड की फार्मिंग हो रही है यहाँ पर, जैसे जासर पंगेसियस है, उसके बाद फिर रेहू और कतला, तीन किस्म की मछली की फार्मिंग यहाँ पर हो रही है।
मार्जिन बढ़ जाएगा।
तो चलिए अब बहुत सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है कि एक साल के दौरान इन्होंने क्या कुछ सीखा है।
तो नर्सरी
तो दोस्तों आज जो जानकारी मिलेगी लगभग एक लाख रुपए की होगी। ऐसा इसलिए दोस्त कि जो भी जानकारी आपको मिलेगी फार्मर के द्वारा, लगभग अभी तक उन्होंने एक लाख का नुकसान कर डाला है। तो क्या किए थे कि नुकसान हुआ है, कंप्लीट जानकारी दोस्त आज के वीडियो में मिलने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
नमस्कार सर,
आप अपना नाम और यहाँ का कंप्लीट एड्रेस हमारे भाई को बताइए।
मेरा उपेंद्र कुमार नाम है, घर है पार्थो, जिला पटना, थाना पुनपुन।
अच्छा, पुनपुन के समीप ही है पोठी स्टेशन, बगल में पोठी स्टेशन भी है, उसके बगल में ही आपका गांव है।
जी हाँ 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 जी, पार्थो है।
पार्थू।
हाँ, पार्थो घर के गांव का नाम हुआ।
अच्छा, गांव का नाम पार्थू हुआ।
हम्म हम्म।
तो यहाँ पर जो फार्मिंग हो रही है, मछली पालन कर रहे हैं और साथ में आप सोनाली मुर्गी या देसी मुर्गी की फार्मिंग कर रहे हैं, तो कितने समय से कर रहे हैं?
करीब करीब हो गया आठ नौ महीना।
आठ नौ महीना।
जी।
और आपने बताया कि अभी तक आपको एक लाख का नुकसान हो चुका है, तो क्या वजह रही है इसकी?
वजह है सर कि टेम्परेचर नहीं, बिजली बहुत दूर के चलते टेम्परेचर नहीं मेंटेन होने के चलते नुकसान में हुआ है।
यानी कि आप बहुत बड़ा इश्यू है टेम्परेचर का इसमें।
जी जी।
अगर टेम्परेचर मेंटेन नहीं रहा तो फिर काफ़ी नुकसान हो सकता है किसान भाइयों को, खास करके अगर मुर्गी पालन की बात करें तो।
टेम्परेचर में हाँ नुकसान हो सकता है। जी जी। हाँ, मुर्गी पालन और बटेर पालन में भी टेम्परेचर रहना बहुत ज़रूरी है।
अच्छा, मुर्गी पालन और बटेर पालन दोनों कर रहे हैं आप?
जी, दोनों कर रहे हैं।
अभी तो आपके फार्म में बटेर नज़र नहीं आ रहा है,
हाँ, तो बटेर मर गया है ढेर बहुत ज़्यादा, करीब करीब उन्नीस सौ वही इक्कीस सौ लाए थे, दस गो कम पीस, तो उसमें करीब करीब उन्नीस सौ मर ही गया है।
यानी कि इक्कीस सौ चूजा लेकर आए थे बटेर का, उसमें से उन्नीस सौ आपका मर गया।
जी जी। हाँ, उन्नीस सौ मर गया।
क्या किए थे?
टेम्परेचर ना मेंटेन रहने के कारण मर गया है।
तो उस समय ठंडी के समय में आप लेकर आए होंगे, और जो चूजा लेकर आए थे वो कितने दिन का था?
ठंडी के समय मर गया। हाँ हाँ, मौसम थोड़ा बरसात हो गया था।
वन एक दिन का चूजा था।
तो सबसे बड़ी गलती तो आपने यही किया। दोस्तों, अगर जो किसान भाई बटेर की पालन, बटेर का पालन करना चाहते हो, नए अगर हो, तो उनकी कोशिश रहनी चाहिए कि कम से कम एक दिन का चूजा उनको ना ले। एक दिन का चूजा लेंगे तो ब्रूडिंग में काफ़ी दिक्कत का सामना उनको करना पड़ सकता है। अगर टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा तो फिर जो हाल इनका हुआ है वही हाल आपके साथ भी हो सकता है। इक्कीस सौ चूजे लेकर आए थे और उसमें से उन्नीस सौ की मृत्यु हो गई, तो कितना नुकसान हुआ है इनको भली भांति से आप समझ सकते हैं। तो ये गलती आप ना करें, जब भी लें तो जहाँ से आप लें तो उनको बोलिए कि भैया हमको ब्रूडिंग किया हुआ चूजा लीजिए, पाँच दिन या सात दिन या दस दिन का जो चूजा होता है उसी से शुरुआत करें। उसके बाद फिर जब आपके पास नॉलेज हो जाएगा, अनुभव हो जाएगा, तो उसके बाद फिर आप कोई दिक्कत नहीं है, वनडे का भी चूजा लेकर रख सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से उसको मेंटेन कर सकते हैं। तो मुर्गी में किस तरह से आपको नुकसान हुआ?
मुर्गी में भी टेम्परेचर मेंटेन न करने के चलते भी उसमें भी लॉस हुआ है।
यानी कि जो बटेर में जो नुकसान हुआ और जो मुर्गी में नुकसान हुआ, तो शुरुआती दौर में ही आपको नुकसान हो गया था।
हाँ। जी जी, शुरुआती दौरे में ही नुकसान हुआ।
तो अभी आठ महीने के दौरान सर ये भी जो मुर्गी की अगर बात करें, बटेर तो आपका निकला नहीं, सब तो ख़त्म हो गया, दोबारा आपने लाया नहीं, लेकिन मुर्गी तो फिर आपका लॉट दूसरा या तीसरा लॉट आया है, तो कितने लॉट यहाँ से निकल गए हैं आपके?
जी ना। हाँ हाँ दूसरा लॉट आया। दूसरा लॉट निकला है ये।
अच्छा अच्छा, दूसरा लॉट।
जी जी।
तो पहला लॉट में कितना मुनाफा हुआ था आपको?
पंद्रह अथी पंद्रह हज़ार करीब करीब पंद्रह वो चार सौ वाला में करीब करीब पंद्रह हज़ार का मुनाफा हुआ है।
तो आपने बताया कि चौदह सौ स्क्वायर फीट का आपका एरिया है जहां आप मुर्गियों को रख रहे हैं, तो इसमें संख्या कितनी रखते हैं आप?
जी। रखते हैं तो करीब करीब हज़ार बारह सौ रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा,
हज़ार बारह सौ रख सकते हैं, मगर फिर शुरुआत में नए नए किए थे तो पाँच सौ से स्टार्ट किए थे, उसमें से भी कुछ मर भी गया था।
तो सब शुरुआती दौर में ही मरा था, पंद्रह बीस दिन बाद मोर्टेलिटी नहीं हुआ था।
हाँ, शुरुआती दौर में मरा था। नहीं नहीं नहीं, एको को पीस नहीं हुआ।
अच्छा, तो ये जो मुर्गी पालन आप कर रहे हैं तो भोजन की व्यवस्था कैसी है? कंप्लीट कंपनी फीड पर निर्भर हैं या तो फिर आप कुछ घरेलू चारा भी देते हैं इनको?
नहीं, अभी घरेलू चारा तो नहीं देते हैं, कंपनी फीट पर रहते हैं।
कंपनी फीड पर, हंड्रेड परसेंट कंपनी फीड पर।
हाँ जी जी।
तो पहला जो लॉट तैयार हुआ था आपका, केजी के आसपास हुआ होगा आपका, तो कितने दिन में वो केजी पकड़ लिया था आपका?
हम्म हम्म हम्म। वह करीब करीब अस्सी पचासी दिन में पकड़ लिया था।
अस्सी पचासी दिन में तो केजी पकड़ा था, तो उसमें आपने बताया कि पंद्रह हज़ार मिला जुला कर आपको मुनाफा हुआ है।
जी। हाँ जी, मुनाफा।
तो दूसरा जो लॉट है तो इसमें कितनी उम्मीद है आपको?
इसमें उम्मीद है करीब करीब बीस बीस हज़ार करीब करीब उम्मीद है, बीस हज़ार इसमें भी।
कंप्लीट कंपनी फीड पर आप निर्भर है।
हाँ, कंपनी फीट पर निर्भर।
आपको नहीं लग रहा है कि कंपनी फीड के अलावा अगर हरा चारा वगैरह इनको देते एक समय तो फिर ज़्यादा मुनाफा हो सकता था?
हाँ हाँ, कम हरा चारा देंगे तो मुनाफा बढ़ जाएगा।
तो चलिए सबसे पहले आपको अंदर लेकर चलता हूं और जो यहाँ की स्थिति है वो इसी से आपको अवगत करवाता हूं। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मुर्गी का पालन हो रहा है। अभी कितने दिन के हुए हैं ये सारे बर्ड?
ये करीब करीब हो गया है पचास दिन मान के चलिए,
अच्छा, पचास दिन के। क्या बॉडी वेट होगा इसका?
करीब करीब पाँच सौ ग्राम, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ भी होगा।
पाँच। जो कंपनी फीड पर आप निर्भर हैं, हंड्रेड परसेंट कंपनी फीड पर निर्भर हैं आप, तो एक दिन में कितना ये लोग दाना उठा लेता है?
करीब करीब मान के चलिए कि तीस किलो, पैंतीस किलो।
तीस से पैंतीस किलो।
हम्म।
अगर आप हरा चारा लगाते, एक समय इन लोगों को अगर हरा चारा देते, सुबह देते या तो फिर दोपहर में देते या तो फिर शाम में एक समय अगर देते, तो कम से कम एक दिन में दस किलो तो आपका चारा ये कंपनी फीड बच जाता।
हाँ एकदम बच जाता, हरा चारा देता दस किलो आराम से बच जाता।
तो दस किलो का कितना कीमत होता है?
करीब करीब तीन सौ रुपया।
तीन सौ रुपया। तो तीन तिहाई नौ, यानी कि महीने का नौ हज़ार रुपया, और तीन महीने में अगर आपका रेडी है तो नौ तो नौ तिया सत्ताईस हज़ार रुपया, यानी कि सत्ताईस हज़ार का शुद्ध मुनाफा आपका हो सकता था।
जी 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 हम्म।
और जो आप अभी अनुमान लगा रहे हैं कि बीस से बाईस हज़ार आपको बचत होगा इतने बर्ड में, वो लगभग सीधे डबल हो सकता था आपका।
हाँ तो हाँ थोड़ा सा मैं घास लगा देते तो फ़ीड के बचत हो जाता, तो फ़ीड के बचत हो जाता, इसको मुनाफा हम लोग का बढ़ जाता।
तो भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, जो इस वीडियो को देख रहे हैं और वो अगर मुर्गी पालन करना चाहे तो कैसी तैयारी उनकी होनी चाहिए? क्योंकि आपने तो झेला है, नुकसान हुआ है, तो आपकी आपके जानकारी द्वारा, आपके दिए जानकारी से बहुत सारे किसान भाई नुकसान से बच सकते हैं। किस तरह से उनको तैयारी करनी चाहिए?
ट्रेनिंग जब तक नहीं कीजिएगा जब तक मुर्गी फार्म में नहीं आना चाहिए।
यानी कि मुर्गी पालन के लिए भी ट्रेनिंग जरूरी है।
हाँ ट्रेनिंग ज़रूरी है। जैसे ब्रूडिंग करने के लिए नहीं ज्ञान रहेगा तो फिर हमरे जैसे आप ही झेलिएगा, उसमें भी मर सकता है, मोर्टेलिटी हो सकता है। ट्रेनिंग कर ले रहिएगा ब्रूडिंग करने के लिए, सिस्टम जान ले रहिएगा तो फिर मोर्टेलिटी नहीं होगा।
अच्छा अच्छा, यानी कि ट्रेनिंग करना जरूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
तो चलिए अच्छी बात है, ट्रेनिंग वो ले लेते हैं और चूजा लेकर आ जाते हैं, आराम से अपना पालन पोषण उसका करते हैं। हरा चारा की व्यवस्था उनके पास अगर हो जाए तो प्रति बर्ड उनको कितना कॉस्ट गिर सकता है एक केजी पर आने में?
करीब करीब एक सौ अस्सी रुपया फ़ीड पर रखेंगे तो एक सौ साठ रुपया से डेढ़ सौ रुपया लास्ट फ़ीड पर रखेंगे तो।
कंपनी फीड पर रखेंगे तो
कम नहीं, कंपनी फ़ीड और घास पर रखेंगे तब, आप फ़ीड पर रखेंगे प्योर फ़ीड पर तो वो एक सौ अस्सी रुपये चल जाएगा।
यानी कि एक सौ अस्सी रुपया कंपनी फीड पर अगर निर्भर रहेंगे हंड्रेड परसेंट तो एक सौ अस्सी रुपया प्रति बर्ड। अगर उसमें से आप घरेलू फीड या तो फिर हरा चारा उनको देंगे या तो फिर और भी कोई घरेलू फीड देंगे और कंपनी फीड को भी मिला कर देंगे तो लगभग एक सौ पचास रुपया प्रति बर्ड उनको खर्च आएगा।
हाँ हाँ खर्चा गिरेगा, एक सौ पचास रुपया खर्चा गिर जाएगा।
तो कंपनी फीड और जो नॉर्मल जो फीड देंगे हरा चारा के साथ, तो जल्दी किससे तैयार होगा?
जल्दी तो होता है कमर्शियल फ़ीड से।
अच्छा, कंपनी वाला से, यानी कमर्शियल फीड देंगे तो जल्दी तैयार होगा,
हाँ कंपनी वाला से जल्दी तैयार होगा। मगर हरा चारा दीजिएगा तो यह है कि कमर्शियल फ़ीड आपका बचेगा, थोड़ा समय थोड़ा ज़्यादा लगेगा, मगर मार्जिन आपका बढ़ जाएगा, फिर मार्जिन बढ़ जाएगा।
मार्जिन बढ़ जाएगा। तो मार्केटिंग कैसे आप करते हैं? क्योंकि दो लॉट तो आप बेच चुके हैं, तो आपका बेचने का तरीका क्या है?
मार्केटिंग करते हैं, थोड़ा खुदरा में बेच देते हैं, और थोड़ा थोक वाला भी जो मुर्गी कटर जो है ना वो ले जाता है तीस किलो, चालीस किलो, बीस किलो ऐसे ले जाता है। इस तरीक़ा से बेच रहे हैं।
तो खुदरा में कैसे बेचते हैं और थोक में कैसे बेचते हैं?
खुदरा में तो हम अढ़ाई सौ रुपये किलो बेच रहे हैं और थोक में दो सौ तीस चालीस, दो सौ तीस चालीस बेच रहे हैं।
अच्छा, तो बचत हो जाता है।
हाँ, बचत हो जाता है।
तो ब्रूडिंग के बाद आ, ऐसी कोई बीमारी आती है क्या इसमें कि जिससे बर्ड की मृत्यु हो जाए?
नहीं, ब्रूडिंग के समय तो वैक्सीन दे ही जाता है, बिना वैक्सीन के तो नहीं होगा काम। वैक्सीन नहीं दीजिएगा तो मोर्टेलिटी के चांस ज़्यादा है।
यानी कि वैक्सीन इसमें भी जरूरी है।
ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
रख रखाव कैसा होना चाहिए?
रख रखाव तो कहे कि मतलब कि समय के अनुसार पता लगता है। जैसे टेम्परेचर मेंटेन है आपका तो कोई दिक्कत नहीं है, और टेम्परेचर डाउन रहेगा तो आपको लाइट की व्यवस्था बहुत ज़रूरी है। लाइट नहीं रहेगा तो भी मोर्टेलिटी हो सकता है ब्रूडिंग समय।
अच्छा अच्छा, ब्रूडिंग के समय।
हाँ, ब्रूडिंग समय।
तो नहीं, ब्रूडिंग के समय के बाद, तो ब्रूडिंग के समय तो आपने बताया कि टेम्परेचर मेंटेन करना चाहिए आपको। ब्रूडिंग के बाद कौन कौन सी सावधानी रखनी चाहिए किसान बंधुओं को?
अथी के बाद में जब से दो सौ, तीन सौ, चार सौ ग्राम हो जाता है ना, उसको बाद उतना ज़रूरत नहीं इसमें है।
उतना दिक्कत नहीं है।
हाँ, नहीं, इसमें दिक्कत नहीं है। चार सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम के हो के बाद मरने के मरवे नहीं करता है, फिर मरवे नहीं करता है।
अच्छा अच्छा, तो आप सिर्फ मांस के लिए इसका पालन कर रहे हैं या तो फिर अंडे के लिए ही पालन कर रहे हैं?
नहीं, अभी तो मांस के लिए कर रहे हैं पालन।
तो यहाँ पर हमारे भाई देख रहे हैं अंडे भी यहाँ पर रखे हुए हैं। तो ये अंडे ये छोटे छोटे तो आपके आपके यहाँ तो बर्ड काफ़ी छोटे छोटे हैं, तो फिर ये अंडे कहाँ से आ गए?
पहले से जो बचा हुआ था ना बीस पच्चीस गो, उसी का अंडा है।
अच्छा अच्छा, जो पहले पहला लॉट वाला जो आपका था तो उसमें से जो बिक्री नहीं हुई, जो बच गया वो अंडे पर आ गई,
हाँ जी जी जी। हाँ जी जी, अंडे पर आ गए।
तो उसी का ये सब अंडा है।
हाँ हाँ, उसी का अंडा है।
तो ये सब अंडा बेचते हैं या तो फिर इस्तेमाल करते हैं?
नहीं, बेचते हैं।
कैसे पीस बिकता है ये?
दस रुपये पीस बिकता है।
ये देसी अंडा दस रुपये पीस है।
हाँ, दस रुपये बेचते हैं।
काफ़ी सस्ता बेचते हैं भैया आप,
हाँ, तो इधर का रेट जो रहेगा सही ना बिकेगा, इधर का रेट ये है।
यानी कि देसी अंडा ये दस रुपये पीस यहाँ से बेचते हैं सोनाली मुर्गी का। ये सोनाली का है कड़कनाथ का है?
नहीं, सोनाली का है।
आपके फार्म में कड़कनाथ भी दिखाई दे रहा है।
हाँ, तो है दो चार पाँच पीस, दो चार।
अच्छा अच्छा, शुरू में लाए थे कि उसके बाद लाए थे?
नहीं, उस शुरुए समय लाए थे।
तो जो किसान भाई सोनाली मुर्गी या फिर कड़कनाथ मुर्गी की फार्मिंग करना चाहें तो आपको तो अब लग रहा होगा कि भाई कैसे फार्मिंग करेंगे तो मुनाफा ज़्यादा होगा, तो अंडे के पर्पज़ से ज़्यादा मुनाफा होगा या मांस के पर्पज़ से?
नहीं, ऐसे तो अंडे के पर्पज़ से बढ़िया है, मांस से बढ़िया अंडे के है, इसलिए कि अंडा पर आने में थोड़ा समय लगता है, मगर ये है कि इसका बिक्री बहुत अच्छा है। आठ रुपये थोक में बिक जाता है।
आठ रुपये थोक में।
हाँ
आप इसको खुदरा में दस रुपये बेचते हैं और थोक में आठ रुपये ये बिक जाता है।
हाँ, आठ रुपये बिक जाता है।
तो, तो आठ रुपये।
हैचरी वाला भी ले लेते हैं आठ रुपये।
तो ये एक सोनाली मुर्गी कितना अंडा देती है
हाँ, करीब करीब एक सौ अस्सी अंडा।
एक साल में?
जी।
और एक साल के बाद उस मुर्गी की आप क्या करेंगे?
उस मुर्गी के फिर कटर के यहाँ से बेच देंगे, हाँ, ना तो खुदरा में फिर बिकेगा।
बिक जाता है तो बुढ़ा जाती है जी,
हाँ, बिक जाता है। हाँ, तो बुढ़ा जाती है तो क्या है कि उसका रेट थोड़ा कम मिलता है, मगर बिक जाता है।
वो बिक जाता है।
हाँ, बिक जाता है।
और शुरू में आपने बताया कि बटेर की फार्मिंग शुरू किए थे, तो शुरू में बटेर लाए थे या फिर सोनाली मुर्गी के बाद बटेर लाए थे?
सोनाली के बाद लाए थे बटेर हम,
तो, तो लगभग उन्नीस सौ इक्कीस सौ लाए थे, उसमें से उन्नीस सौ मर गया था, तो दो सौ जो बचा उसका क्या किया आप?
उसका खुदरा में बेच दिए हम
कैसे बिका आपको?
साठ रुपये पीस।
साठ रुपये पीस।
जी
तो अभी चार पाँच नज़र आ रहा है आपके फार्म में।
हाँ, तो वो रखे हुए हैं अपना इस्तेमाल करने के लिए, खाने खाने के लिए, खाने के लिए।
क्या इस्तेमाल खाने के लिए या वो सब तो अंडा पर आ गया होगा।
हाँ, वो अंडा दे रहा था, अंडा दे रहा था, चार से चार से दिन में अंडा दे देता है।
सोनाली तो सोनाली मुर्गी का तो अंडा आप बेच देते हैं, अगर उसका जो अंडा आ रहा है या आया होगा आ, तो उसका क्या करते हैं आप?
अभी तो चार पाँच गो रहता था, अपने इस्तेमाल कर देते हैं।
अच्छा अच्छा। अब पहले ज़्यादा था तो क्या करते थे?
हम्म तो तीन रुपये पीस के हिसाब से बेच देते थे।
बटर का भी अंडा बिक्री होता है उसका?
हाँ, बहुत डिमांड था, बहुत डिमांड था।
तीन रुपये अंडा उसका बिकते थे।
हाँ हाँ, बहुत डिमांड था उसका अंडा, तीन रुपये पीस बिक जाता था अंडा।
बहुत सारे लोग बटेर की फार्मिंग करना चाहते होंगे, तो बटेर में मुनाफा है कि नहीं है?
बटेर में मुनाफा बहुत बढ़िया है। बाकी वह है कि रख रखाव टेम्परेचर मेंटेन रखिएगा तो मार्जिन बहुत अच्छा है। करीब करीब मान के चले कोई पच्चीस परसेंट अथी पच्चीस रुपया एक बटेर में मार्जिन है।
एक बटेर पर।
हाँ, एक बटेर में पच्चीस रुपये मार्जिन है।
तो चूँकि गलती तो आपकी थी ना।
हाँ, टेम्परेचर मेंटेन में हमने गलती थी।
अगर कोई भाई हमारे पंद्रह दस आठ या दस दिन का अगर चूजा लेकर आए बटेर का, तो आसानी से उसका पालन कर सकते हैं वो।
आराम से कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं।
तो उस स्थिति में बीस से पच्चीस रुपया एक बर्ड पर उनको इनकम हो सकता है।
हाँ, उससे में फिर दस दिन के लाइएगा तो थोड़ा सा उन कॉस्ट बढ़ जाता है, तो बीस रुपये मार्जिन हो जाएगा फिर।
अच्छा अच्छा, बीस रुपये।
हाँ, फिर बीस रुपये मार्जिन हो, इसलिए कि अगला दस दिन रख के ब्रूडिंग करके देगा तो पाँच रुपया दस रुपया रेट बढ़ा के देगा वो, तो उसमें आपका मार्जिन घट जाएगा।
अच्छा अच्छा। तो यहाँ पर मुर्गी पालन तो आप करते ही हैं, उसके बाद फिर आप मछली पालन का भी व्यवस्था आपके पास है, मछली पालन भी आप कर रहे हैं, तो वो कितने एरिया में कर रहे हैं आप?
चौदह चौथी चौदह कट्ठा में।
चौदह कट्ठा में। कौन कौन सी किस्म इसमें डाले हैं?
जासर डाले हैं, रेहू कतला ग्रास डाले हैं, तीन वैरायटी चार वैरायटी डाले हैं।
अच्छा अच्छा। चार वैरायटी का उसमें आपने डाला है, तो सीड की संख्या कितनी थी, अभी क्या साइज हुआ होगा उन लोगों का?
छः सौ सात सौ आठ सौ भी है।
अच्छा, कितना संख्या में सीड डाले थे उसमें?
जासर डाले थे छः हज़ार।
चौदह कट्ठा में छः हज़ार।
हाँ, और ये वाला रेहू कतला ग्रास डाले थे दो हज़ार,
अच्छा अच्छा अच्छा।
टोटल आठ हज़ार डाले थे।
आ, कितना दिन हो गया उन लोगों को?
मोटा मोटी सात महीना आठ महीना हो गया है।
अभी हार्वेस्टिंग नहीं हुआ है।
हार्वेस्टिंग जैसे खुदरा में बेचे हैं हल्का फुल्का।
कुल लागत कितना लगा आपको टोटल वो फार्मिंग में बच्चा से लेकर अभी तक दाना खिलाने में कितना पैसा लग गया आपको?
दाना खिलाने में चार लाख लगा है।
चार लाख।
हम्म।
तो चौदह तो चौदह कट्ठा में आपका चार लाख रुपया अभी तक लग चुका है, तो आपको लग रहा है कि हार्वेस्टिंग जब पूरा कर लेंगे तो उतना पैसा आ जाएगा?
हाँ, उससे ज़्यादा है कि मोटा मोटी करीब करीब छः लाख से कम नहीं आना चाहिए।
छः लाख आ जाएगा, यानी कि मिला जुला कर दो लाख रुपए इसमें बचत हो जाएगा।
हाँ, छः लाख आ जाना। हाँ, दो लाख हो जाएगा।
यानी कि साल में चौदह कट्ठा से दो लाख की आमदनी आपकी हो जाएगी।
हाँ, हो जाएगा एकदम आराम से।
और अगर सोनाली मुर्गी को सही तरीके से अगर आप करते तो आराम से इसे भी एक आध लाख रुपया सालाना निकल सकता था।
हाँ, आराम से निकल जाएगा सालाना एक आध लाख।
यानी कि अगर गांव में भाई हमारे जो बिजनेस करने बिजनेस की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर मुर्गी पालन और मछली पालन एक साथ अगर करें और सही दिशा में करें तो निश्चित है कि फिर दूसरी जगह उनको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
नहीं नहीं पड़ेगी ज़रूरत।
आराम से घर में रह करके भी पैसा कमा सकते हैं।
हाँ हाँ तो साल भर में करीब करीब तीन लाख रुपया, तीन लाख, साढ़े तीन लाख, तीन लाख भी आ सकता है। समय के है, जैसे रेट के हिसाब से है तो रेट मिलेगा तो ज़्यादा मार्जिन रहेगा, थोड़ा रेट कम मिलेगा तो कम मिलेगा मार्जिन, मगर मिलेगा तीन लाख, साढ़े तीन लाख आराम से कमा सकते हैं।
तो आगे की योजना आपकी क्या है?
आगे की योजना यह है कि मुर्गी फार्म देखेंगे, नहीं होगा तो दो तल्ला करेंगे, एक तल्ला है तो दो तल्ला करेंगे, न तो सोनाली के भी करेंगे और बटेर के भी आगे फार्मिंग बढ़ाएंगे दोनों।
अच्छा अच्छा, आगे बढ़ाएंगे।
हाँ दोनों बढ़ाएंगे।
अगर जो किसान भाई बटेर पालन या तो फिर मुर्गी पालन करना चाहे तो किस तरह से उनकी आप हेल्प कर पाएंगे?
हेल्प करेंगे, नंबर रहेगा, कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा, तुम पूछेंगे, राय देंगे तो हम बताएंगे, कुछ गाइडलाइन करेंगे।
गाइडलाइन दे सकते हैं, क्योंकि आपने झेला है तो वो चीज़ उनके साथ ना हो, इस वजह से उनकी आप हेल्प कर पाएंगे या करेंगे।
हाँ गाइडलाइन दे सकते। हाँ हाँ करेंगे करेंगे, हेल्प करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बेहतरीन जानकारी मिली आपके द्वारा हमारे किसान भाइयों को। तो दोस्तों आपने सुना, हर चीज़ में मुनाफा हो सकता है बशर्ते कि सही दिशा में किया जाए। जो भी इन्होंने किया है एक साल के दौरान कुछ गलतियां इनसे हुई है, इसी वजह से इनको नुकसान का मुंह भी देखना पड़ा है। और शुरू में ही इन्होंने बताया और इन्होंने स्वीकारा है कि हाँ हमसे गलती हुई है। तो ये झेल करके नुकसान करके आज बता रहे हैं, आप अभी शुरुआत कर रहे हैं तो फिर इन सारी गलतियों को आप ना दोहराएं। अगर दोहराएंगे तो फिर यही स्थिति आपके साथ भी हो सकती है। तो इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे दोस्तों, बने रहिएगा ग्रो My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।